नाविक, इंडिया का अपना navigation system, ना न इसे GPS ना कहे, क्योंकि GPS खुद एक navigation system है, जिसका मालिक है United States. जहां दोस्तों आज तक हम जो है युनाइटे स्टेट्स का नाविगेशन सिस्टम हमारे स्मार्टफोन में यूज़ करते आ रहे थे पर अब हम जल्दी आने वाले समय में इंडिया का खुद का नाविगेशन सिस्टम हमारे स्मार्टफोन में यूज़ कर पाएगे इंडियन स्पेस रिसर्च और्गनेशन याने की इसरो और शाओमी इंडिया के सीओ मनुकमार जेन ने अपने ट्विटर हैंडल पर ये अफिशली अनौंस किया है कि शाओमी के फोन्स जो है वर्ल्ड के पहले फोन होने वाले है जिन में आपको नाविक देखने मिलेगा जनवरी में यूएस चीफ मैनुफेक्टरर को वैलकॉम ने तीन नए चिपसेट्स लाँच किये थे जो है स्नापड्राइगन 720G, 662 और 460 और इन सारे चिपसेट्स में नाविक का सपोर्ट दिया गया है इसलिए आने वाले दिनों में शाओमी इन चिपसेट्स को यूज करक कोई नाविक सपोर्टेट फोन लाँच करेगा अब आप कई लोगों को कई सारे सवाल आ रहे होगे जैसे नाविक्यों चाहिए भाई GPS तो है तू उन लोगों के लिए बता देता हूँ तो कहानी ऐसी है 1999 में यानि की ठीक 20 साल पहले कारगिल वार के समय की बात है तब इंडिया को पाकिस्तानी सेना से रिलेटेड GPS डेटा की जरूरत थी और उस वक्त इंडिया ने यूनाइटे स्टेट्स को ये डेटा मांगा था बट यूनाइटे स्टेट्स ने साफ साफ GPS डेटा देने से इ इंडिया की जैसे ही और कई सारे देशों के पास अपना खुद का नाविकेशन सिस्टम है जैसे रशिया के नाविकेशन सिस्टम का नाम है गलोण ऐश यूरोप यूनियन के पास है गलीलियो और चैना के पासे बीडियो आइड डों डाउंट वरांज इट तो आज के वीडियो इन्फॉर्मेट्री लगाओ तो इसे लाइक कर दीजीगा ऐसे ही वीडियो के लिए हमें सब्सक्राइब कर दीजीगा मिलते हैं अगले वीडियो में थन्यवाद झाल